परिचय। नमस्कार दोस्तों, आइए साथ गाएँ। नियम नियम, सुरक्षा के नियम, ये हमेशा हमारी मदद करें। हम रहें शांत और प्रसन्न। आओ सीखें हम सुरक्षा के नियम। आओ सीखें। सुरक्षा के नियम बताना। प्राथमिक चिकित्सा को परिभाषित करना। प्राथमिक चिकित्सा की विधियों का वर्णन करना। हमारी सुरक्षा। दोस्तों, हम सभी टहलना, खेलना, साइकिल चलाना और तैरना पसंद करते हैं। ये गतिविधियाँ हमें स्वस्थ और प्रसन्न रखती हैं, लेकिन कभी-कभी हम इन गतिविधियों के दौरान खुद को घायल कर लेते हैं। इसलिए हमें खुद को सुरक्षित रखने के लिए सुरक्षा के कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। खेल कूद के दौरान सुरक्षा। खुले मैदान में खेलना हमें स्वस्थ रखता है, लेकिन बाहर खेलते समय कुछ दुर्घटनाएँ भी हो सकती हैं। नीचे दिए गए सामान्य नियमों की सहायता से दुर्घटनाओं से बचा जा सकता है। पहला, सड़क पर कभी भी नहीं खेलना चाहिए। हमेशा खेल के मैदान में खेलने को प्राथमिकता दें। जूते पहनकर खेलें। खेल के नियमों का पालन करें, बेईमानी न करें। खेलते समय लड़ाई न करें। टहलते समय सुरक्षा। यदि हम कुछ साधारण नियमों का पालन करें तो सड़क पर चलना काफी मजेदार होता है। ये नियम हैं, आपको हमेशा अपने माता-पिता के साथ बाहर जाना चाहिए। उनका हाथ कसकर पकड़ना चाहिए। पैदल पटरी पर चलना चाहिए और सड़क पर दौड़ना नहीं चाहिए। सड़क पार करते समय हमेशा सफेद पट्टी से जाना चाहिए। चलती हुई गाड़ियों से सदैव दूरी बनाकर रखना चाहिए। यातायात बत्ती। सड़क पर चलते समय हमें यातायात बत्ती के निर्देशों का सदैव पालन करना चाहिए। इन्हें हमारी सुरक्षा के लिए बनाया गया है। आइए सीखते हैं कि ये क्या बताती है।
लाल बत्ती कहती है कि रुको रुको रुको, जल्दी में आगे मत बढ़ो। हरी बत्ती कहती है कि आगे बढ़ो, कोई खतरा नहीं है। और पीली बत्ती कहती है कि रुकने के लिए तैयार हो जाओ, धीरे हो जाओ और जल्दबाजी मत करो। तैरते समय सुरक्षा। यदि हम सावधानी के साथ तैरें तो तैराकी एक अच्छा व्यायाम है। सुरक्षित तैराकी के कुछ उपाय नीचे दिए जा रहे हैं। हमेशा तैराकी की पोशाक में तैरें। तरणताल का पानी पीने से बचें। तैरने के बाद स्नान ज़रूर करें। खाना खाने के तुरंत बाद न तैरें। बस में चलते समय सुरक्षा। हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए बस का प्रयोग करते हैं। बस की यात्रा काफ़ी मज़ेदार होगी यदि हम निम्नांकित नियमों का पालन करें। बस में चढ़ने के लिए कतार बनाएँ। बस में चढ़ने के लिए धक्का मुक्की न करें। बस में चढ़ने से पहले उसे पूरी तरह रुकने दें। चलती हुई बस से न उतरें। चलती हुई बस से अपने हाथ पैर न निकालें। आग का प्रयोग करते समय सुरक्षा।
आग हमें रोशनी देती है।
और भोजन पकाने में हमारी मदद करती है। यदि हम इसका प्रयोग सावधानी पूर्वक न करें तो यह हमें जला भी सकती है। इसलिए माचिस की डिब्बी के साथ खिलवाड़ न करें। खुद पटाखे न जलाएँ। आग के नज़दीक न जाएँ। औजारों का प्रयोग करते समय बरती जाने वाली सुरक्षा। कुछ औज़ार जैसे चाकू, कैंची और मोटर से चलने वाले औज़ार हमारे बहुत काम के होते हैं। हमें खुद को सुरक्षित रखने के लिए उनका प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। उनके संग कभी खिलवाड़ न करें, वे खिलौने नहीं हैं। स्विच से चालू या बंद करने वाले बटन में कभी भी अपनी उंगलियाँ न डालें। बिजली के तारों से छेड़खानी न करें। हमारी सुरक्षा। कई बार हम सावधान रहें तो भी दुर्घटनाएँ हो जाती हैं और हम घायल हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में हमें प्राथमिक चिकित्सा की ज़रूरत पड़ती है। हम जानने के लिए उत्सुक हैं कि प्राथमिक चिकित्सा क्या है। किसी जरूरतमंद को दी जाने वाली पहली चिकित्सा सहायता प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है।
प्राथमिक चिकित्सा। याद कीजिए कि जब पिछली बार आप साइकिल से गिरे थे तो आपके पिताजी ने क्या किया था? हाँ, उन्होंने आपके घाव को पानी से धोकर उसे रोगाणुरोधक घोल से साफ किया था। इसके बाद उन्होंने घाव पर एक पट्टी बांधी थी। यह घाव को जल्दी भरने में सहायता करती है। तो दोस्तों, यदि आप खुद को दर्द से बचाना चाहते हैं तो सुरक्षा के नियमों का पालन करें। हमने क्या चर्चा की? हमें सुरक्षित खेलने, टहलने, तैरने और बस में चलने के लिए सुरक्षा के कुछ साधारण नियमों का पालन करना चाहिए। जब भी कोई दुर्घटना हो जाती है, तब हमें प्राथमिक चिकित्सा की जरूरत होती है। किसी जरूरतमंद को दी जाने वाली पहली चिकित्सा सहायता प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है।